Hello student, good evening. Target with Alok के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर मैं एपी मौर्य आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं। हम लोग आज पढ़ेंगे अल्फ़ाबेट टू। अल्फ़ाबेट का सेकंड पार्ट हम लोग क्लियर करेंगे। हम लोग जहां तक अपनी बात समाप्त किए थे वहीं से आगे चलेंगे, ठीक है। आज हम बात करेंगे, सबसे पहले पूछ लेता है अल्फ़ाबेट में कि दो अक्षरों के ठीक बीच का, ठीक मध्य का अक्षर कौन सा होगा। और ये जानने के लिए जैसे क्वेश्चन अगर हमसे पूछ ले, हमसे पूछ ले कि अल्फ़ाबेट के अक्षर एच और एक्स के ठीक मध्य में कौन सा अक्षर होगा। अल्फ़ाबेट के अक्षर एच और एक्स के ठीक बीचों बीच, ठीक मध्य में कौन सा अक्षर होगा। और ये बात जानने के लिए हम या तो ये अल्फ़ाबेट लिख लें या उससे आसान तरीके से हम एक काम कर सकते हैं। और वो काम देखें, वो काम हम नोट में यहाँ पर सीधे सीधे कर सकते हैं कि क्या करना क्या है। करना क्या होगा हमें, हमें करना ये होगा कि दोनों, दोनों अक्षर के, दोनों अक्षर के सीधे क्रम को जोड़कर, दोनों अक्षर के सीधे क्रम को जोड़कर, सीधे क्रम को जोड़कर दो से भाग दें, दो से भाग दें। यानी इसका क्रमांक क्या होता है, सीधा क्रम इसका जो हमने याद करके रखा है वही सीधा, इसका एट हो जाएगा, इसका ट्वेंटी फोर। तो हमें करना यह है कि इस कथन के अनुसार, इस नोट के अनुसार करना है कि आठ और चौबीस को हम ऐड कर लेंगे, तो चौबीस आठ बत्तीस को दो से भाग दे देंगे तो हमारा जवाब आएगा सोलहवां अक्षर। और सोलहवां अक्षर हम जानते हैं क्या होता है, पी, जिसका सोलह क्रमांक है। इसका मतलब किसी भी, किसी भी दो अक्षर को देकर हमके उनके, उनके ठीक मध्य का अक्षर पूछा हो तो हम उनके दोनों के सीधे क्रमांक को, सीधे क्रमांक से बार बार मैं ये कह रहा हूं कि जो क्रमांक एक, एक ही तरफ से होता है, जो हमने रट रखा हुआ है, तो उनको जोड़कर दो से भाग दें, आधा कर दें, और उस पे उसका वो जो आधा करने पर आएगा वो किस अक्षर का क्रमांक है वो अक्षर हमारा जवाब हो जाएगा। क्लियर? तो इसी तरह इसी लहजे में हमें दो तीन तरह से पूछता है। जैसे कह देगा, जैसे कह देगा कि दाएं से, दाएं से, आ, सातवें अक्षर, दाएं से सातवें अक्षर तथा, तथा बाएं से, बाएं से, दाएं से सातवें तथा बाएं से बारहवें अक्षर के ठीक मध्य में कौन सा अक्षर होगा, के ठीक मध्य में कौन सा अक्षर होगा। तो हम यहाँ पर क्या करते हैं कि सबसे पहले तो अपनी जैसा हम लोगों ने सीखा है कि सीधे सीधे अल्फ़ाबेट के, अल्फ़ाबेट का स्वरूप लिख लेंगे अपने सामने, ठीक है। इससे क्या होगा कि किसी भी चांस में हमसे गलती होने की गुंजाइश नहीं रहेगी। क्यों? क्योंकि अभी हमने नोट में लिखा था कि प्रत्येक अक्षर के, दोनों अक्षर के सीधे क्रम को जोड़कर हम दो से भाग देंगे। तो सीधा क्रम किसका होगा हम कैसे जानेंगे? हम इसी तरह जानेंगे। कह रहा है कि वर्णमाला में दाएं से, तो दाएं कौन है? जेड, तो दाएं से सातवां, और बाएं से बाएं से बारहवें अक्षर के ठीक मध्य में। तो यहां पर सीधा क्रम किसका है? नो डाउट जिसका क्रमांक ए की तरफ से बताया गया है वो सीधा क्रम है, और जो क्रम जेड की तरफ से बताया गया है उसे हम सीधा करेंगे। सीधा करने के लिए क्या करेंगे, हमें पता है कि प्रत्येक अक्षर के दोनों क्रमों का योग 27 आता है, तो 27 से 27 से अगर जेड की तरफ से सातवां क्रम हम माइनस कर देंगे तो इसका हमें ए की तरफ से क्रम मिल जाएगा, यानी जो जेड की तरफ से सातवां है वो ए की तरफ से बीसवां लेटर होता है। तब हम दोनों के सीधे क्रमांक को पाएंगे और दोनों क्रमांक, दोनों अक्षरों के सीधे क्रम को जोड़कर हमें दो से भाग दे देना है, यानी 12 प्लस 20 को जोड़ लेना है, 32 हो जाएगा। 32 बटे दो कर दें तो सोलहवां अक्षर, यानी यहां भी हमारा जवाब क्या हो जाएगा, यहां भी हमारा जवाब क्या हो जाएगा, अक्षर पी। इसी तरह इसी तरह क्लियर रूप में कुछ नहीं करना है। अगर आपसे कह दे कि लेफ्ट से लेफ्ट से आठवें तथा राइट से राइट से ग्यारहवें अक्षर के ठीक मध्य में कौन सा अक्षर होगा, तो इन दोनों के ठीक मध्य में अक्षर जानने के लिए हम जल्दबाजी ना करें, क्योंकि लेफ्ट राइट को अगर आप ए और जेड समझ लेंगे तो कभी-कभी गलत कर जाते हैं। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह हो जाती है कि कभी-कभी ऐसे कह देगा कि यदि वर्णमाला को रिवर्स क्रम में लिखा गया हो तो बाएं से आठवें और दाएं से ग्यारहवें के बीच में कौन सा होगा। तो ऐसी मुश्किल में आप लोग गलती कर जाते हैं। तो हमेशा याद रखें, हमारे लिए सबसे बेहतर होगा कि हम इतना अपने सामने रख लें, और इतना सामने रख लेने से क्या होगा कि इसको सामने रख लेंगे तो सीधे सीधे लेफ्ट से आठवां, तो लेफ्ट से आठवां ए हो जाएगा और राइट से ग्यारहवां, राइट से ग्यारहवां ए। तो ये इस उल्टे क्रम में है, इसका सीधा क्रम निकालेंगे तो क्या करेंगे, 27 माइनस ग्यारह करेंगे तो सोलहवां हो जाएगा, यानी इसका सीधा क्रमांक 16। तो हम 16 और 8 को, 8 प्लस 16 को जोड़कर 16 8 क्या हो जाएगा, 16 8 24 बटे दो, यानी बारहवां लेटर। और बारहवां लेटर क्या होता है हमारा, बारहवां लेटर क्या होता है, एल। तो दो अक्षर के ठीक मध्य का अक्षर पूछा हो तो हमें कोई दिक्कत नहीं, हम सीधे सीधे दोनों अक्षर के सीधे क्रम को जोड़कर दो से भाग दे देंगे, दोनों अक्षर के क्रम को जोड़कर सीधे सीधे दो से भाग दे देंगे। ठीक है, क्लियर है। तो इस कंडीशन में, इस कंडीशन में हमारा जवाब क्या हो जाएगा, अक्षर यल हो जाएगा। अगला, कभी-कभी ऐसा करता है, कभी-कभी ऐसे कह देगा कि बाएं से, बाएं से चौथे अक्षर तथा दाएं से आठवें अक्षर के ठीक मध्य में कौन सा अक्षर होगा। कभी-कभी क्वेश्चन ऐसे भी कर लेता है, ये आपको सिर्फ उलझाने के लिए, इसको लेकर के कोई भी परेशानी नहीं करना, किसी भी तरह की परेशानी नहीं होनी चाहिए। इसमें हम क्या करेंगे, सेम वही प्रक्रिया पहले तो करेंगे, पहले तो वही प्रक्रिया करेंगे कि लेफ्ट से चौथा कह रहा है यानी ए से चौथा और राइट यानी जेड से आठवां बता रहा है, तो इसका सीधा क्रमांक निकालेंगे, 20 से 8, 27 से 8 माइनस करेंगे तो 19 हो जाएगा।
सोन सीधा क्रमांक, सीधा क्रमांक चार और उन्नीस को हम जोड़ लेंगे तो उन्नीस चार हम जानते हैं कि तेईस होगा, और तेईस बटे दो करेंगे तो तेईस बटे दो करेंगे तो यहाँ पर देखें सीधे सीधे हमारा जवाब पूर्णांक में नहीं आएगा। तो पूर्णांक में नहीं आएगा तो भी परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं। अगर हम तेईस को दो से भाग देते हैं, तेईस को दो से भाग देते हैं तो हमारा जवाब क्या हो जाएगा, ग्यारह दशमलव पाँच। तो साढ़े ग्यारह या ग्यारह दशमलव पाँच किसी का क्रमांक होता है? जी नहीं। तब हम क्या करेंगे, ऐसी स्थिति में हम इससे पहले वाला लेटर ले लेंगे यानी ग्यारहवां लेटर, और इसके बाद वाला यानी बारहवां लेटर, यानी इन दोनों अक्षरों के बीच में कोई सिंगल लेटर नहीं रहेगा, बल्कि हमारा जवाब होगा के और एल। यानी इन दोनों अक्षरों में जो प्रश्न हमसे किया गया, इन दोनों अक्षरों के बीच कोई ठीक एक निश्चित अक्षर नहीं होगा और ये दो अक्षर होंगे, और दोनों अक्षर कौन से होंगे, के तथा एल। के और एल, के या एल नहीं, ध्यान रखना। अगर आपसे जवाब आप विकल्प में अगर के या एल दे दे तो ये गलत हो जाएगा। के या एल नहीं, या तो के या तो एल नहीं, बल्कि के और एल दोनों इनके बीच में रहेंगे। इतनी बातें क्लियर है, ठीक है। तो प्रत्येक आ, किसी भी दो अक्षर के बीच अगर मध्य का अक्षर पूछे तो हम आसानी के साथ बता सकते हैं ना, इसमें कोई समस्या नहीं। गुड, चलिए हम आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं और आज के कुछ अलग-अलग टाइप के क्वेश्चंस हम आपको दिखाएंगे जो अल्फाबेट के थ्रू पूछे जाते हैं। आपको विभिन्न बुकों में आपको ये सब उठाकर मिसलेनियस में भी रख दिए जाते हैं या किसी दूसरे चैप्टर सीरीज वगैरह के तहत जोड़ दिए जाते हैं, लेकिन उससे कोई मतलब नहीं होता। हमें पढ़ना है, ये इंपॉर्टेंट है। किस चैप्टर के अंदर रखकर पढ़ना है ये बहुत महत्वपूर्ण नहीं होता। तो कुछ अलग-अलग तरह के क्वेश्चंस हम लोग देखेंगे और उस क्वेश्चन पर अगर हम लोग बात करें तो क्रम से देखे जाएंगे क्वेश्चंस। जैसे इस तरह का प्रश्न आ जाता है, ठीक है, ऐसे क्वेश्चन आ जाएगा कि यदि कॉन्टेक्चुअल एक शब्द है, कॉन्टेक्चुअल के शब्द के पहले और छठे अक्षर को आपस में बदल दिया जाए, दूसरे तथा सातवें अक्षर को आपस में बदल दिया जाए और आगे भी परिवर्तन का यही क्रम जारी रहे तो दाएं से चौथा अक्षर कौन सा होगा। तो दाएं से चौथा अक्षर पूछ रहा है, लेकिन किस शर्त पर, ध्यान से समझें। कॉन्टेक्चुअल में कितने कुल लेटर हैं, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस, कुल कितने लेटर हैं, दस लेटर। दस लेटर में कह रहा है कि पहले और छठे अक्षर को आपस में बदल दिया जाए। तो पहला और छठवां अगर बदल रहे हैं तो इसका मतलब ये होगा, इसका मतलब ये हुआ कि एक दो तीन चार पांच, तो पांच पांच अक्षर का दो ग्रुप बना रहा है। अब जरा ध्यान से समझो, अगर इस बात को आप समझ लेते हो तो बिना कुछ किए ही आप जवाब दे दोगे, आपको बदलना भी नहीं पड़ेगा। भाषा से साथ अगर आप जुड़ गए तो जरा पर यहां पर देखो कि सी एक्स से बदल जाएगा पहला छठे से, फिर आगे कह रहा है दूसरा सातवें से, तीसरा आठवें से, चौथा नौवें से और दसवां ग्यारहवें से। अगर ऐसे बदल जाएंगे तो निश्चित रूप से सोचो कि ये पांचों लेटर इधर आ जाएंगे और ये पांचों लेटर इधर चले जाएंगे। आप खुद करके देख लो आपके सामने, आपके सामने, ठीक है। कॉन्टेक्चुअल, कॉन्टेक्चुअल शब्द के, कॉन्टेक्चुअल शब्द के अक्षरों को, ठीक है, अब ये रहे टोटल दस लेटर। तो अगर जिस तरह से बदलने की बात हमसे की जा रही है, जिस तरह हमसे बदलने की बात की जा रही है, तो ये पांच लेटर ए हो जाएंगे, पांच लेटर ए। तो पहला अगर छठवें के साथ चेंज होगा तो एक्स यहां पर आ जाएगा और सी यहां पर हो जाएगा, टी यहां पर हो जाएगा, ओ यहां पर हो जाएगा, यू यहां पर हो जाएगा, एन यहां पर हो जाएगा, है ना, ई यहां पर हो जाएगा और टी यहां पर हो जाएगा, एल यहां हो जाएगा और ई यहां पर हो जाएगा। इस तरह से यही बात हुई ना जो मैंने आपसे कहा कि ये पांचों लेटर लास्ट में चले जाएंगे और ये पांचों लेटर फर्स्ट में आ जाएंगे, यही तो होगा। अगर इस बात को हम पहले समझ लेते हैं तो हमें इतना भी नहीं करना होगा, देख करके जवाब दे देंगे। तो पूछ क्या रहा है, तो दाएं से चौथा अक्षर कौन सा होगा, तो दाएं से चौथा कौन होगा, ओ। और यहां पर भी अगर हमें पता चल जाता कि ये पांचों लास्ट में चले जाएंगे तो दाएं ए होगा, एक दो तीन चार, खट से हमारा जवाब निकल जाता है ना। तो हमारा जवाब क्या हो जाएगा, हमारा जवाब हो जाएगा बच्चों ओ, पहला ऑप्शन हमारा जवाब होगा, फर्स्ट ऑप्शन हमारा आंसर हो जाएगा, राइट। चलिए बहुत अच्छे, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। सिंपल क्वेश्चंस हैं, इसमें कुछ भी विशेष नहीं है, ठीक है। लेकिन हाँ, फुटकर शब्दावली में गलती भी जल्दबाजी की वजह से आपकी गलती होती है, वरना ऐसे क्वेश्चनों में गलती ना हो, ऐसे क्वेश्चनों में गलती ना हो। तो यहां पर देखें, यदि शब्द प्रैग्मेटिज्म के पहले व दूसरे अक्षर को आपस में बदल दिया जाए, तीसरे और चौथे को आपस में बदल दिया जाए और परिवर्तन का ये क्रम आगे भी जारी रहे तो दाएं से सातवां अक्षर कौन सा होगा। अगर आप बात समझ रहे हैं, दो दो अक्षर आपस में बदलने की बात कर रहा है, दो दो अक्षर का मतलब समझ रहे हैं, ये दोनों आपस में बदल जाएंगे, ये दोनों, ये दोनों, ये दोनों, ये दोनों, ऐसे बदल जाएंगे। तो कह रहा है दाएं से सातवां, भैया आप ऐसे समझ लो दो दो बदलेंगे लेकिन रहेंगे तो वहीं। तो दाएं से अभी सातवां कौन है, एक दो तीन चार पांच छह सात, सातवां कौन है अभी, जी। जब ए इससे बदल जाएगा तो जी की जगह पर कौन आ जाएगा, ए। और खट से हमारा जवाब हो गया ऑप्शन डी, हमारा जवाब हो गया ऑप्शन डी। और नहीं तो थोड़ा सा वक्त लगेगा, और ये प्रश्न इसीलिए बनाए जाते हैं कि आप थोड़ा सा वक्त अपना नाजायज दे दें इनको, तो वक्त थो-, थोड़ा सा लगेगा। तो आप पहले, पहले आप इसको बनाएंगे, है ना, पहले आप इसको बनाएंगे, पहले आप इसे बनाएंगे इस तरह, फिर दो दो अक्षर जैसे वो कह रहा है चेंज करने को, क्या कह रहा है कि पहला और दूसरा यानी आर पी लिखा जाए और जी ए लिखा जाए, ए एम लिखा जाए, I T लिखा जाए और एम एस लिखा जाए। तो ऐसे ही तो दो दो अक्षर बदलेगा। तो अब आप खुद देखो, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात, सातवां लेटर कैसे ए हो गया? हाँ ए हो जाएगा, सही है बिल्कुल। सातवां लेटर कौन हो जाएगा? इस क्रम पे आ रहा है तो सातवां लेटर हमारा जवाब क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। और ये बात आप सीधे सीधे समझो, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सातवां नॉर्मल स्थिति में क्या हो रहा है? जी हो रहा है। ए इससे बदलेगा, ए इससे बदल जाएगा, तो जी की जगह क्या मिल जाएगा? ए। तो हमारा सीधे सीधे जवाब हो जाता है ना। तो दोनों तरह से यही मैंने कहा कि क्वेश्चंस बहुत टिपिकल नहीं होते, बस इनकी भाषा कुछ इस तरह से बना दी जाती है जिसमें आप उलझ जाएं, गलत कर जाएं, तो हमें वो संभालना है कि ऐसी गलती बिल्कुल नहीं करना है। अगला क्वेश्चन, यदि वर्णमाला के प्रत्येक दूसरे अक्षर को हटा दिया जाए, ठीक है, यदि हटाने का क्रम बी से शुरू हो तो शेष वर्णों के दाएं से चौथा वर्ण कौन सा होगा? अब सोचो, कह रहा है कि वर्णमाला के सभी दूसरा अक्षर हटा दिया जाए और शुरुआत बी से हो, तो हटेगा कौन? जरा सोच कर देखो, दूसरा हटेगा, चौथा, छठवां, है ना, आठवां, दसवां, बारहवां, सोलहवां, बारहवां, चौदहवां, सोलहवां, अठारहवां, बीसवां, बाईसवां, चौबीसवां और छब्बीसवां, ये अक्षर हट जाएंगे। कौन? जिसकी, जिसके क्रमांक सम संख्या वाले हैं। दो के गुणज हो जाएंगे, सब हट जाएंगे, तो बचेगा कौन? विषम संख्या क्रमांक वाले सारे अक्षर। यानी हमारे पास बचेगा कौन? ए से लेकर एम तक। हमारे पास बचेगा कौन? ए से लेकर एम तक के अक्षर, ये तेरह अक्षर बचेंगे अगर बी से शुरू करके प्रत्येक दूसरा अक्षर वर्णमाला से हटा दिया जाए। तो अब पूछ रहा है तो शेष वर्णों के दाएं से, यानी दाएं से चौथा अक्षर कौन सा? तो एम से देखने के लिए हम क्या करते हैं, यहां से ए से लेकर एम तक तेरह अक्षर हैं, तो दूसरे छोर से देखने के लिए हम एक प्लस करके घटाते हैं, तो तेरह एक चौदह माइनस चार हो जाएगा, तो दसवां लेटर, और दसवां लेटर ए की तरफ से कौन सा होता है? जे। तो हमारा आंसर कौन सा हो जाएगा? अरे सॉरी, यहां पर देखें, इस क्रम में देखें कि हमारा आंसर तो दसवां जे हो रहा है, ठीक है, जे, जे को देख करके हमारा, अब ध्यान से सोचे क्या जे रहेगा? जे अक्षरों में रहेगा? नहीं रहेगा ना, तो फिर हमारा जवाब क्या हो जाएगा? हमारा जवाब क्या हो जाएगा, उससे पहले या उससे बाद वाला? लेकिन इस प्रक्रिया में आप ध्यान से देखें कि ए से एम तक नहीं रहेगा, ये थोड़ी सी मिस्टेक हो गई, ए से एम तक नहीं रहेगा बाबू, हमेशा ध्यान रखना कि ए से, ए से ए नहीं रहेगा। इसको आप समझें, जब हट जाएगा तो बचेगा कौन? ए से लेकर, ए से लेकर वाई तक बचेगा, है ना, वाई तक बचेगा। और हमसे दाएं से चौथा अक्षर पूछ रहा है, तो इस क्रम में हमारा जवाब क्यों, क्योंकि ए से एम तक कैसे बचेगा, एक से एम तक तेरह अक्षर होते हैं, लेकिन उसमें सम क्रमांक वाले भी है ना, ये थोड़ी सी जल्दबाजी हो गई। तो यहां पर देखें सारे सम क्रमांक वाले हट जाएंगे ना, सारे विषम क्रमांक वाले होंगे, यानी इधर ए होगा इधर वाई होगा। तो वाई की तरफ से चौथा लेटर पूछ रहा है, तो वाई की तरफ से चौथा लेटर पूछ रहा है। चाहे आप ऐसे कर लो कि वाई की तरफ से पहला क्या होगा, पच्चीसवां, इसके बाद क्या होगा दूसरा तेईसवां, फिर क्या होगा इक्कीसवां, फिर क्या होगा उन्नीसवां, तो चौथा क्या हो जाएगा उन्नीसवां। और चाहे आप इसको ऐसे देख सकते हो, ए से जेड तक सभी 26 लेटर हैं, सभी 26 लेटर हैं। तो अगर यहां से आप देखोगे तो जब ए सम क्रमांक वाले अक्षर हटा दिए जाएं तेरह अक्षर, तो दाएं से चौथा पूछ रहा है। तो अगर, अगर ना हटाए जाएं तो चौथा नहीं बल्कि आठवां हो जाएगा। तो 27 माइनस आठ कर लेंगे तो डायरेक्ट आपका जवाब उन्नीसवां। ऐसे भी आप ये जवाब निकाल सकते हैं, इस तरह का भी ये जवाब निकाल सकते हैं। यानी कुल मिलाकर हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी यानी एस। ठीक है, हाँ हाँ हम समझ रहे हैं, बढ़िया है ना। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। शब्द कंफर्म में अक्षरों के ऐसे कितने जोड़े हैं जिनके बीच यहां उतने ही अक्षर हैं जितने की वर्णमाला में होते हैं। क्वेश्चन को ठीक से समझिए, क्वेश्चन को समझने पर ही क्रिया बहुत इसमें बड़ी नहीं होगी। यहां पर कह रहा है शब्द है, शब्द दिया हुआ है confirm, C O N F I R M, confirm शब्द के, कंफर्म शब्द के, ठीक है, कंफर्म शब्द के अक्षरों में ऐसे कितने जोड़े हैं जिनके बीच यहां उतने ही अक्षर हैं जितने की वर्णमाला में होते हैं। इसका मतलब कहना यह चाहता है कि यहां इस शब्द में अक्षरों के ऐसे कितने जोड़े हैं जिनके बीच यहां पर जितना स्पेस हो, जिनके बीच यहां पर जितनी दूरी हो, उतनी ही दूरी उन दोनों अक्षरों के बीच में वर्णमाला में भी होती हो। तो ऐसे कितने जोड़े हैं। और ये काम देखने के लिए आप अक्षर से भी कर सकते हैं और उनके क्रमांक से भी। लेकिन आप यहां निकाल तो लेते हो, लेकिन कभी-कभी आप जोड़े पूरी तरह ढूंढ नहीं पाते। इसमें कारण हो जाता है कि यही काम अगर आप नंबर से करो, यही काम इनके क्रमांक से करो, तो आपके लिए थोड़ा सा निश्चित हो जाएगा देखना। कारण क्या होता है, अंकों से संबंध जोड़ने घटाने से हमारा बचपन से होता है, लेकिन अक्षरों को जोड़ने घटाने का ये नया क्रम होता है। तो इसलिए नंबर्स के आधार पर अगर आप देखेंगे तो बेहतर रूप में आपको दिखाई देगा। यहां पर देखें जैसे चौदह और पंद्रह पड़ोसी है ना, ओ और एन, तो वर्णमाला में भी ये दोनों अक्षर पड़ोसी होते हैं, ठीक है। यहां पर भी इनके बीच में कोई नहीं और वर्णमाला के वर्णमाला में भी इन दोनों के बीच में कोई नहीं। फिर से प्रश्न समझो, कह रहा है अक्षरों के ऐसे कितने जोड़े हैं जिनके बीच यहाँ उतने ही अक्षर हैं जितने की वर्णमाला में होते हैं। तो इन दोनों के बीच जैसी स्थिति यहाँ पर है ऐसी ही स्थिति वर्णमाला में भी इनके बीच में होती है। सो एक जोड़ा ये हो जाएंगे। अब आगे हम ढूंढने की कोशिश करें तो यहाँ पर देखें तीन है, चार पाँच छः, देखो तीन से चलने पर चार पाँच छः मैच कर रहा है तो दूसरा जोड़ा ए हो जाएगा। याद करो आप सी और एफ के बीच में, सी और एफ के बीच में वर्णमाला में कितने लेटर होते हैं? सी और एफ के बीच में दो लेटर, और यहां पर भी सी और एफ के बीच में दो लेटर, तो हुआ ना उसी के जैसा। और एक बात और ध्यान देना कि सी इधर हो कि इधर हो इससे मतलब नहीं है, मतलब हमारी दोनों के बीच की दूरी से है। आप नहीं तो कहो कि सर वर्णमाला में पहले एन होता है तब ओ होता है, जी हाँ, लेकिन यहाँ पर दूरी तो इक्वल है, हमसे दूरी की बात पूछ रहा है और वर्णमाला वाले क्रम में ही हो ये नहीं कह रहा, तो ये दो जोड़े हो जाएंगे। और अगर देखने की कोशिश करें तो यहाँ पर देखें चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अट्ठारह नहीं बैठा, पंद्रह सोलह सत्रह अट्ठारह उन्नीस नहीं बैठा, तेरह से जाएंगे चौदह पंद्रह तक यहाँ तक बनेगा नहीं, तीन से भी नहीं बनेगा, यानी यहाँ पर कुल मिलाकर दो ही जोड़े हैं, यानी यहाँ पर कुल मिलाकर दो ही जोड़े हैं। सो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? हमारा answer option C, option C हमारा जवाब। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगले क्वेश्चन में कह रहा है स्टेपलर शब्द में अक्षरों के ऐसे कितने जोड़े हैं जिनके बीच यहाँ उतने ही अक्षर हैं कि जितने की वर्णमाला में इनके बीच होते हैं। तो ये भी वही प्रश्न है उसी तरह का, लेकिन बस शब्द बदल गए हैं। यहाँ पर है स्टेपलर, यहाँ पर शब्द है स्टेपलर, और इनके क्रमांक आपकी सुविधा के लिए, वैसे आपको ये याद होना चाहिए, लेकिन फिलहाल आपकी सुविधा के लिए हम यहाँ रख देते हैं ताकि चीज़ें आसान हो, आसान तरह से हम पहले सिस्टम को सीख लें, है ना। तो यहाँ पर देखें उन्नीस बीस है ना, एक जोड़ा ये हो जाएगा। और आगे देखें तो उन्नीस बीस इससे ज़्यादा तो बड़ा है नहीं, तो बीस से ऊपर गिनने का कोई मतलब नहीं। सोलह से देखें तो सोलह सत्रह अट्ठारह उन्नीस, सोलह से उन्नीस पर ये फिट बैठ रहा है, है ना। चाहे अक्षर से भी देख लो, P Q R S, P से एस बैठ रहा है, बीच के अक्षर भले नहीं, लेकिन संख्या वही है, तो दो जोड़े हो जाएं। और अगर देखें तो एक दो तीन चार पर आ रहा है, ये तो होगा नहीं, है ना। और अगर देखें तो 16 17 18 हो रहा है, ये भी नहीं हो पाएगा, यहाँ पर 19 हो जाएगा। तो 12 से अगर देखें तो 12 से 18 भी नहीं हो पाएगा, 12 से 16 भी नहीं, 20 या 19 भी नहीं। तो यहाँ पर भी हमें कितने जोड़े मिल जाएंगे, यहाँ पर भी हमें कितने जोड़े मिल जाएंगे, यहाँ पर भी हमें दो ही जोड़े मिल जाएंगे, है ना। या और मिल सकते हो तो आपके सामने है, दोनों तरफ से कंपेयर करना है। और ये आप अक्षरों के बजाय नंबर से आप करेंगे तो आपके लिए विशेष सुविधा रहेगी और आप आसानी के साथ बता सकते हैं कि यहाँ पर जवाब होगा या नहीं, क्योंकि नंबर से जोड़ना और घटाना हमारे लिए अक्षरों की अपेक्षा बहुत आसान होता है, है ना। तो नंबर को समझना हमारे लिए ज़्यादा बेहतर होता है, तो हम नंबर से देखेंगे तो हमारे लिए चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। चलिए अगले वाले क्वेश्चन पर चलते हैं। वंडरफुल शब्द के अक्षरों को वर्णमाला के क्रम में क्रमबद्ध किए जाने पर कितने अक्षरों के स्थान अपरिवर्तित रहेंगे। ये कह रहा है कि वंडरफुल शब्द के अक्षरों को वर्णमाला क्रम में क्रमबद्ध करना है। तो वर्णमाला क्रम क्या होता है? अल्फाबेटिकली क्रम, यानी ए टू जेड आर्डर में, अर्थात बढ़ते क्रम में, मतलब आरोही क्रम में, यानी असेंडिंग आर्डर में, ठीक है। यानी ये जो वंडरफुल शब्द है, जो वंडरफुल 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 शब्द है, इनके अक्षरों को अगर हम वर्णमाला क्रम में बढ़ते क्रम में लगाएं तो सबसे पहले इसमें से कौन सा अक्षर आएगा, सबसे पहले वर्णमाला में कौन सा मिलेगा हमें, तो निश्चित रूप से डी, फिर ई, फिर एफ, है ना। इसके बाद कौन सा मिलेगा, इसके बाद मिल जाएगा एल, फिर एन, फिर ओ, और ओ के बाद मिलेगा फिर आर, यू और लास्ट में डब्लू। तो यहां पर याद रखना, जब इस तरह का प्रश्न आए तो उसी शब्द को लिख लेना और एक अक्षर के नीचे एक वाले क्रम में जैसा मैंने दिखाया ऐसे ही लगाना। इससे दो फायदे होंगे कि एग्जाम में आपके सामने प्रेशर रहेगा, कहीं जल्दबाजी में कोई अक्षर छूट ना जाए या किसी अक्षर को आप दोबारा ना ले लें। इससे ज़्यादा आसान होगा, एक के नीचे एक लगाएंगे तो अगर कोई भी छूटा गया या डबल हुआ तो आपको पकड़ में आ जाएगा। दूसरा, ये कहता है कि कितने अक्षरों के स्थान अपरिवर्तित रहेंगे, यानी कितने अक्षर ऐसे हैं जिनकी सीट नहीं बदलेगी। तो ये चेक करना भी हमारे लिए आसान हो जाएगा। डब्लू की सीट बदल गई, ओ की, एन की, डी की, ई की, आर की, एफ की, लेकिन यू वाली सीट नहीं बदली, है ना। तो कितना स्थान, कितना अक्षर अपने पुराने ही स्थान पर है, अपरिवर्तित है, बदला हुआ नहीं। अगर अक्षर पूछ रहा है तो आप यू कह सकते हो, और अगर संख्या पूछ रहा है तो ऐसा केवल एक। चूंकि यहां संख्या में पूछा गया तो हमारा जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी एक। हमारा जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी एक। क्लियर है? अगला क्वेश्चन देखें। कैटेगरी शब्द में कितने अक्षर आरंभ से उतनी ही दूर हैं जितना दूर उन्हें वर्णमाला क्रम में लगाए जाने पर होंगे। बात वही है, लेकिन पूरी की पूरी भाषा बदल कर दे रहा है कि आप कहीं गिर जाएं, समझ ना पाएं। क्या कह रहा है? कितने अक्षर आरंभ से उतनी दूर हैं, यानी कितने अक्षर उतनी ही दूरी पर हैं जितनी शब्द के अक्षरों को वर्णमाला क्रम में लगाने पर होंगे। अर्थात कितने अक्षर ऐसे हैं जो वर्णमाला क्रम में लगाने के बावजूद भी अपना स्थान नहीं बदलेंगे। तो इनके अक्षरों को वर्णमाला क्रम में हम लगा देंगे, है ना। कैटेगरी, कैटेगरी शब्द के अक्षरों को अगर हम वर्णमाला क्रम में लगाएं तो सबसे पहले कौन सा अक्षर होगा? इसमें सबसे पहले वर्णमाला में निश्चित रूप से ए आएगा, फिर ए के बाद ई आएगा, ई के बाद जी आएगा, और जी के बाद, सॉरी, पहला अक्षर यहां सी था कैटेगरी में, तो ये पूरे मिस हो जाएंगे, ठीक है। कैटेगरी का पहला अक्षर क्या था? पहला अक्षर सी था ना, तो पहला अक्षर यहां पर सी था कैटेगरी, नहीं तो गैगेगरी हो जाता, ठीक है। तो यहां पर चलिए, पहला अब क्या होगा? ए हो जाएगा, अब सी आ जाएगा, अब सी के बाद ई हो जाएगा, ई के बाद जी हो जाएगा, जी के बाद ओ हो जाएगा, ओ के बाद आर, और आर के बाद टी, और एट लास्ट वाई, है ना। तो अब आप जरा देखो, आप सारे अक्षर को आपने क्रम से लगा दिए, बढ़ते क्रम में है कि नहीं? बढ़ते क्रम में कैसे जानेंगे? पहला लेटर, तीसरा, पांचवा, सातवां, पंद्रहवां, अठारहवां, बीसवां, पच्चीसवां, सब बढ़ते हुए क्रम में है, है ना, बढ़ते हुए क्रम में, और कोई अक्षर छूटा नहीं। तो देखो सी का सीट है नहीं, ए की, टी की, ई की, जी की, ओ की, आर की, वाई की, वाई की तो वही है। इसका मतलब अब जरा प्रश्न को देखो, कितने अक्षर आरंभ से उतनी ही दूर है। एक अक्षर वाई आरंभ से उतनी ही दूर है जितनी दूर वर्णमाला क्रम में क्रमबद्ध किए जाने पर, है ना, उतनी ही दूरी पर है, चेंज नहीं हुआ। तो आप खुद समझो, प्रश्न पीछे वाला ही है लेकिन भाषा पूरी की पूरी तरह चेंज। यही है कि भाषा में आपको उलझाना, भाषा में आपको गिराना। तो यहां पर भी हमारा जवाब क्या हो जाएगा? One, option C is right, option C हमारा सही जवाब। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
आब्लिक अगला शब्द है, अगले तरीके भी इसमें बदलते जाएंगे। इसमें सारे प्रश्न कंडीशनल होते हैं, उसके द्वारा बताई गई शर्तों के अनुसार हमें क्रिया करनी होती है। तो आब्लिक शब्द का निम्न में से कौन सा रूप होगा जब शब्द के प्रत्येक स्वर को अंग्रेजी वर्णमाला का अनुसरण करते हुए दूसरे क्रम के अक्षर से प्रतिस्थापित करते हुए तथा प्रत्येक व्यंजन को तीसरे अक्षर से प्रतिस्थापित करते हुए लिखा जाए। तो भाषा आप देखो, प्रश्न की भाषा पहला काम करती है कि ठीक से आप ना समझो। तो यहां पर शब्द क्या है? ऑब्लिक। शब्द क्या दे रहा है? ऑब्लिक। ठीक है, आब्लिक शब्द के, आब्लिक शब्द के कह रहा कौन सा रूप होगा जब शब्द के प्रत्येक स्वर को अंग्रेजी वर्णमाला का अनुसरण करते हुए, जैसे अंग्रेजी वर्णमाला A B C D E F G ऐसे लिखा जाए, तो अगर वर्णमाला में ये स्वर है, वर्णमाला का अनुसरण करते हुए का मतलब वर्णमाला क्रम के अनुसार बदलाव होना चाहिए, इसके क्रम के अनुसार नहीं, है ना। जैसे मान लो एक स्वर है ई, तो स्वर के साथ क्या कह रहा है? अंग्रेजी वर्णमाला का अनुसरण करते हुए दूसरे क्रम के अक्षर के साथ, तो दूसरे क्रम, इसका दूसरा अक्षर क्या होगा? बढ़ते क्रम में कहा जाएगा, प्लस टू हो जाएगा, और तीसरा कहे तो प्लस थ्री हो जाएगा। वर्णमाला में राइट जाने का मतलब बढ़ना और लेफ्ट जाने का मतलब कम होना, लेकिन अगर कुछ ना कहे तो दूसरा तीसरा क्रम कहे तो उसका मतलब बढ़ना यानी प्लस में होता है। तो अगर कह रहा है कि स्वर को वर्णमाला के अनुसार दूसरे क्रम के अक्षर से, तो इसका मतलब जितने स्वर हैं, जितने यहाँ पे स्वर हैं उनमें हम प्लस टू कर देंगे, वर्णमाला के अनुसार हो जाएगा ना, तो प्लस टू कर देंगे। फिर क्या कहता है? प्रत्येक व्यंजन को तीसरे अक्षर से, तो प्रत्येक व्यंजन में तीसरा अक्षर मतलब प्लस थ्री कर देंगे, व्यंजन में प्लस थ्री कर देंगे, तो तीन व्यंजन है, प्लस थ्री कर देंगे तो परिणाम इस शब्द का रूप क्या हो जाएगा? पंद्रह दो सत्रह, तीन दो पाँच, बारह तीन पंद्रह, नौ दो ग्यारह, सत्रह तीन बीस, इक्कीस दो तेईस और पाँच दो सात। तो हमारे इस स्वावलिक शब्द का नया रूप क्या हो जाएगा? Q E O K T W G, और जिस ऑप्शन में ये दिखाई दे वो हमारा जवाब। तो क्यू ना तो पहले में है ना तीसरे में है, तो दूसरे और चौथे में से हमें मिलाना है। दोनों में अंतर क्या है? इसमें लास्ट में एक्स है और इसमें डब्लू, और हमारे में क्या है? डब्लू। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, है ना, ऑप्शन डी हमारा करेक्ट आंसर।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। इस तरह से भी प्रश्न आ जाते हैं, सिंपल सिंपल प्रश्न है, लेकिन बस एक बार परिचय रहे इनसे कि हाँ कैसे करना है, क्या करना है। कह रहा है कौन सा शब्द दिए गए शब्द के अक्षरों से नहीं बनाया जा सकता। एक शब्द दिया हुआ है एडमिनिस्ट्रेटर, कह रहा है इनके अक्षरों से इसमें से कौन सा शब्द नहीं बनेगा। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब तीन बनेगा, तीन ऑप्शन में बनेगा, एक नहीं बनेगा, वो हमारा जवाब। तो जैसे हमारा पहला शब्द है, ऑप्शन से इसको हल करने होंगे। पहला है एडमिट, तो A D M I T, तो यहाँ पर देखें ए डी एम आई और टी सारे लेटर हैं, यानी ये बनेगा। यहाँ पर देखें चौथा है road, R O A D, तो R O A D, A भी है, ए भी बनेगा। मानिया, M A N I A, तो M A N I A, double A भी है यहाँ पर, ए भी बन जाएगा। और अगर बी वाला ऑप्शन देखें एन ई एस टी, तो एन भी है, एस भी है, टी भी है, लेकिन ई एडमिनिस्ट्रेटर में कहीं भी ई नहीं है, और ई नहीं है तो फिर इसके लेटर से नेस्ट नहीं बनाया जा सकता, और ये हमारा जवाब हो जाएगा, है ना। हमारा जवाब नहीं बनाने वाले थे ना, तो ये सब बनेंगे ये नहीं, हमारा जवाब क्या हो जाएगा, जो नहीं बनाया जा सकता, यानी ऑप्शन बी। तो ऑप्शन बी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, है ना। अगला क्वेश्चन इसी तरह पूछ लेता है कि कौन सा शब्द दिए गए शब्द के अक्षरों से बनाया जा सकता है। तो इस तरह के प्रश्न में मतलब क्या हुआ, इंफॉर्मेशन, इंफॉर्मेशन शब्द से कौन बनाया जा सकता है, इसका मतलब इसमें केवल एक ही बनाया जा सकता है और वही हमारा जवाब होगा। तो अगर इसे देखें, पहला farmer, F A R M E R, तो इसमें देखें इंफॉर्मेशन में कहीं भी ई नहीं है, ठीक है। एक तो ये कमी हुई, दूसरी इसमें आर डबल बार आया हुआ है, जबकि इंफॉर्मेशन में आर सिंगल है, तो यहां पर दो बार कैसे आ सकता है, इस वजह से भी ये नहीं बनेगा। दूसरा है fireman, F I R E M N, तो यहां पर देखें एफ है, ठीक है, आई है, आर है, लेकिन ई नहीं है, तो ई नहीं है तो ये भी नहीं बनेगा। तीसरा है motion, M O T I O N, तो एम यहां पर है, ओ यहां पर है, टी I O N last के चार, यानी मोशन शब्द इससे बन जाएगा। और नेम देख ले, इसमें ई आया हुआ है तो ये भी नहीं बनेगा, है ना। कौन सा बनाया जा सकता है या कौन सा नहीं बनाया जा सकता, ये दोनों तरह के प्रश्न आ जाते हैं। तो ये चीजें एकदम क्लियर रहे, कुछ विशेष नहीं है, ठीक है। बस ये है कि सावधान तो रहना है, वरना गलतियां हो जाती हैं। <clears throat> एक क्वेश्चन देखें, कह रहा है निम्नलिखित कह रहा है कि निम्नलिखित शब्दों को शब्दकोश के अनुसार, अंग्रेजी शब्दकोश कह देता है कि अंग्रेजी शब्दकोश यानी इंग्लिश डिक्शनरी के अनुसार व्यवस्थित करें और उचित विकल्प का चयन करें। यानी इसमें अगर देखा जाए तो डिक्शनरी के अनुसार, डिक्शनरी का मतलब समझ रहे हैं, वर्णमाला क्रम के अनुसार कौन सा शब्द पहले, क्योंकि डिक्शनरी का जो संकलन होता है वो भी अल्फाबेटिकली क्रम पे होता है, तो वर्णमाला क्रम या डिक्शनरी का स्वरूप एक जैसा होता है। तो डिक्शनरी में सारे शब्द होते हैं, इसलिए शब्दों का जिक्र यहाँ शब्दकोश के अनुसार कह देता है। तो सबसे पहले आप देखो इसमें से कौन सा शब्द पहले आएगा। पहला लेटर तो सब में एक ही है, ओ है, तो कौन सा ओ पहले आएगा हम पहले लेटर से कैसे जान पाएंगे? तो हम क्या करेंगे, दूसरे क्रम का देखेंगे। तो दूसरे क्रम में सबके साथ क्या है, सब में यू है, तो कौन सा यू पहले आएगा ये भी नहीं जान सकते। तो तीसरा देखेंगे सब में टी है, कौन सा टी आएगा ये भी नहीं जान सकते। तो अब ये तीन लेटर हम छोड़ देंगे, तीन लेटर हम छोड़ देंगे, है ना। सबका पहले का तीन लेटर कॉमन है, तो जितना कॉमन रहे उतना सब छोड़ दो। उसके बाद सबका चौथे क्रम का लेटर देखो, तो यहां पर यस है, यहां टी है, यहां पर डब्लू है, यहां पर पी है और यहां यस। तो जरा देखो पांच शब्दों में चार तरह के लेटर दिखाई दे रहे हैं। कौन कौन? यस मिला है दो में, फिर टी मिला है एक में, एक में डब्लू, एक में पी। तो यस मिला, टी मिला, डब्लू मिला, पी मिला, चार तरह के लेटर मिले। तो इन चारों में वर्णमाला क्रम में सबसे पहले कौन आएगा? निश्चित रूप से पी। तो पी पहले आएगा तो आउटपुट फर्स्ट नंबर पर होगा, ठीक है। और पी के बाद क्या आएगा इसमें से? यस। तो यस दो हैं, पहला और आखिरी, तो ये हो जाएंगे दूसरा और तीसरा। लेकिन कौन दूसरा कौन तीसरा, इसमें यस के बाद वाला लेटर देखना पड़ेगा। यहाँ यस के बाद आई है, यहाँ यस के बाद ई, तो एस के बाद ई आएगा ना, तो ये दूसरे नंबर पर, आई तीसरे नंबर पर, इसके बाद आ जाएगा टी का नंबर, है ना। तो टी का नंबर तो आउट टॉप आ जाएगा चौथे नंबर पर, और सबसे लास्ट में आउट विट हो जाएगा पांचवें नंबर। तो ये नंबर तो हमने दिया, लेकिन हमें देना किस रूप में है, देना कैसे है? सबसे पहले आउटपुट है, तो आउटपुट कौन सा है? दूसरा। फिर दूसरे नंबर पर कौन आया? पांचवा, ये दूसरे नंबर पर, पह, तीसरे नंबर पर पहला, है ना, फिर चौथे नंबर पर चौथा, फिर पांचवें नंबर पर तीसरा। यानी ये वाला ऑप्शन हमें कैच करना है। तो दो पाँच एक चार तीन, तो दो पाँच एक चार तीन कहां पर है? फर्स्ट ऑप्शन में ही। तो हमारा ऑप्शन ए सही जवाब होगा, हमारा ऑप्शन ए सही जवाब हो जाएगा। क्लियर है?
छोटे छोटे क्वेश्चंस हैं, छोटे छोटे क्वेश्चंस रहेंगे, लेकिन अगर गलती हुई तो यहाँ गलत होने की भी गुंजाइश पूरी तरह से रहती है, गलत होने की भी गुंजाइश पूरी तरह से रहती है। इसमें आपको इस तरह से भी बता दिया जाता है, इस तरह से भी पूछ लिया जाएगा कि इस शब्द में कौन सा अक्षर पांचवें नंबर पर आएगा या कौन सा शब्द तीसरे पर आएगा। उनको अगर डिक्शनरी के अनुसार, शब्दकोश के अनुसार व्यवस्थित करने पर कौन सा शब्द दूसरे नंबर पर आएगा, इस तरह से भी पूछा जा सकता है। या जैसे आप देख रहे हैं कि दिए गए शब्दों को व्यवस्थित करें और इस कूट के अनुसार आप जवाब दें, तो कूट के अनुसार में हमें सबको संकलित करके जवाब देना होता है, है ना, सबको संकलित करके जवाब देना रहता है। क्लियर है? ठीक है, I hope चीजें क्लियर समझ में आ रही होंगी। तो अल्फाबेट के हमेशा समझना, जो जितने क्वेश्चन हम दिखा रहे हैं आपको दोनों पार्ट मिलाकर तीन से चार क्वेश्चन तो मानकर ही चलो कि यहां से उठने ही है। तो इसलिए सरल क्वेश्चन है, लेकिन लापरवाही बिल्कुल नहीं, क्योंकि गलती कहीं से भी कभी भी करा सकता है। तो हमें एक एक क्वेश्चन को चुन चुन करके हिसाब करना है। अगर सफल होना है तो एक भी तरह से कहीं से भी नेगेटिविटी नहीं बननी चाहिए। इतना स्कोप बनाओ कि टॉपर वाली कंडीशंस बन जाए, सिलेक्शन तो बहुत दूर की चीज। ठीक है, चलिए अगला, यहां पर इस तरह के भी प्रश्न आ जाते हैं, सारणी या चार्ट को देकर के, सारणी या चार्ट को देकर के प्रश्न बन जाते हैं। इनको थोड़ा सा कहिए तो हम और आपको बड़ा कर दें, थोड़ा सा चीजें आस, आसान हो। ठीक है, इतना ही हो सकता है। तो यहां पर देखें, यहां पर एक अंग्रेजी वर्णमाला के, के निम्न व्यवस्था का अध्ययन कर प्रश्नों के जब उत्तर दीजिए। तो यहां पर देखें, ये अक्षरों की एक श्रृंखला दी गई है, अक्षरों की हो सकती है, अंकों की हो सकती है, या संकेत सिंबल कुल मिलाकर हो सकते हैं, कुछ ही तरह के। तो इस तरह का चार्ट दे दिया जाता है और इस तरह के चार्ट के बाद हमसे क्वेश्चन कराया पूछा जाता है, इसी पर क्वेश्चन बनेगा। और कुछ इस ग्रुप में बनते हैं, कुछ इस तरह से बनते हैं कि उसको आप पहले से नहीं रट सकते हो, वो कंडीशनल होते हैं। उन्हें आप सिस्टम पर या उसके जो श्रृंखला दी गई है उसी के आधार से आप उन्हें जज करेंगे और उसी के आधार से वो बनेंगे। तो ऐसे क्वेश्चनों को सिंपल तरह से आपको क्रम से देखना होगा कि किस तरह से इसको देखा जाए, प्रश्न क्या बोल रहा है, श्रृंखला में क्या है। तो यहां पर देखें, कह रहा है अपने स्थान के आधार पर निम्नलिखित चार में से तीन किसी प्रकार समान हैं, अतः उनका एक समूह बनता है। यानी ये कहना चाहता है कि इस श्रृंखला के आधार पर ये जो ऑप्शन दे रखा है चार, इन चार में से तीन किसी प्रकार एक जैसे हैं, उनमें समानता है, लेकिन एक ऐसा है जो इनसे अलग है, वह कौन सा होगा।
वही हमें चुनाव करना है ना। कह रहा है निम्नलिखित चार में से तीन किसी प्रकार एक समान है, अतः उनका समूह बनता है, वह एक कौन सा है जो इस समूह में नहीं आता, यानी आड वन आउट के रूप में हमें चुनना है। लेकिन वो सिस्टम जो हमें आता था वो तो हम अपनी तरफ से लॉजिकल बनाते हैं, लेकिन यहाँ जो सिस्टम बना है इस चार्ट के अनुरूप, इस चार्ट के अनुसार बनाया गया है। तो इस चार्ट को हम पहले से समझें और समझने के लिए कि हम इन अक्षरों को देखें। जैसे पहला इसमें दिखाई देता है ओ एम आर, तो ओ को अगर हम देखें तो कहाँ है, यहाँ पर है। एम कहाँ है, एक छोड़कर पीछे है, और आर कहाँ है, इस ओ के एक छोड़कर आगे, तो आर कहाँ पर हो जाएगा, यहाँ पर, ठीक है, ओ एम आर। और दूसरा ई सी एन है ना, तो ई कहाँ है, यहाँ पर दिखाई दे रहा है, ई है। सी कहाँ है, आगे है, एक छोड़कर आगे। और एन कहाँ है, ई के एक छोड़कर पीछे एन है, पीछे क्या है, एन है, ठीक है। और तीसरा देखें ऑप्शन बी आर वाई, तो बी कहाँ है, यहां पर है, ठीक है। आर कहाँ है, यहां पर है। वाई कहाँ है, बी छोड़कर एक आगे वाई। फिर अगला है के वी वाई, के why we, तो के कहाँ है, यहां पर है। वाई कहाँ है, एक छोड़कर पीछे। वी कहाँ है, के के एक छोड़कर आगे। अगर आप ध्यान से देखो तो सभी ऑप्शनों में पहले में, पहले में, तीसरे में, चौथे में, अगर आप ध्यान से देखो तो एक ही तरीका अपनाया मिलता है। और वो तरीका क्या है कि ये पहले पीछे जा रहा है एक छोड़कर, फिर एक छोड़कर आगे। तीसरा वाला भी पीछे गया फिर आगे, चौथा वाला भी पीछे गया एक छोड़कर फिर आगे, लेकिन दूसरा वाला ऑप्शन पहले आगे गया है फिर पीछे। तो ये तो अलग हुआ ना, पहला, तीसरा और चौथा एकदम एक जैसे हो गए, लेकिन, लेकिन दूसरा वाला उल्टे क्रम में बन रहा है। तो इन तीनों का पहले, तीसरे और चौथे का एक ग्रुप बन गया कि ये तीनों एक जैसे हैं, और इनमें भिन्न कौन हुआ, भिन्न हुआ दो, दूसरा यानी ऑप्शन बी वाला, यानी ई सी एन, ये भिन्न हुआ जो उस समूह में नहीं है, और यही हमारा जवाब हो जाएगा, यही हमारा जवाब हो जाएगा। क्लियर है, है ना? तो यही हमारा जवाब हो जाएगा। इतना फैक्चुअल है। तो अब आप समझ लिए कि अल्फ़ाबेट में किन किन टाइप से क्वेश्चंस आने हैं। अब आप पूरे अल्फ़ाबेट को देखकर जान सकते हैं कि टिपिकल क्वेश्चन कहीं नहीं है, है ना। लेकिन हाँ, भाषाई रूप में थोड़ा सा सावधानी रखना है।
अगर भाषाई रूप में अगर असावधान हुए आप तो आपसे गलती भी हो सकती है और यही बचाना है। क्यों बचाना है? क्योंकि अल्फ़ाबेट आप चैप्टर के क्वेश्चंस देख ही रहे हो, क्या अल्फ़ाबेट चैप्टर का क्वेश्चन कोई भी लड़का मिस करेगा? नहीं करेगा ना। अगर आपसे एक भी क्वेश्चन जल्दबाजी के चलते, ओवर स्पीड के चलते, ओवर कॉन्फिडेंस के चलते अगर किसी वजह से मिस हो जाता है तो फिर एक मेहनत से हल किया हुआ टिपिकल क्वेश्चन के बराबर पहुंच जाएंगे आप, है ना। तो इस वजह से एक क्वेश्चन किसी भी सूरत में किसी भी तरह से आपको मिस नहीं करने हैं। ओके, क्लियर है? तो इस ध्यान में रखना। तो इस तरह हमारा ये चैप्टर आज कंप्लीट होता है और अगले चैप्टर से हम चलेंगे और चैप्टरों को अब हम बात करेंगे अगले चैप्टर में कि हम क्या, किस तरह से प्रश्नों को देखेंगे। जो जो इंपॉर्टेंट हैं, जिन जिन चैप्टरों से निश्चित रूप से क्वेश्चन आने हैं, उनको पहले क्लियर कराया जा रहा है, इसीलिए ताकि आप एकदम निश्चिंत हो जाएं कि हम इतना गुरूर आपको हो एग्जाम देते समय कि अब कहीं से आ जाए सर, हम क्वेश्चन करके ही आ सकते हैं और बेहतर से बेहतर कर सकते हैं। ठीक है, तो आज के लिए बस इतना। मिलते हैं अगली क्लास में अगले चैप्टर के साथ। तब तक मस्त रहिए, पढ़ते रहिए, आनंद रहिए। शुभ रात्रि, गुड नाइट, जय हिंद।